Hello friend, welcome back to my channel Madhuri kitchen blog. Friend, आज हम बनाने जा रहे हैं सरसों का साग और मक्के की रोटी, जो पंजाब का ट्रेडिशनल डिश है, लेकिन आजकल जो है हर जगह लोग बनाते ही हैं। सबसे पहले हम सरसों ले लेंगे और इसे हम कट कर लेंगे, डंठल इसका निकाल देंगे। अगर डंठल रहेगा तो ये सॉफ्ट नहीं लगेंगे खाने में बिल्कुल ही। बिल्कुल ही ये साग हमको स्मूथ चाहिए। इस तरह हमने साग को कट करके धो लिया है और इसे हम स्टेनर से छान लेंगे और इस, इसको हम कुकर में सबसे पहले बॉयल करने के लिए रख देंगे। कुकर में हम साग को रखेंगे, इसमें हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हम नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद थोड़ा सा पानी इसमें प्रेशर से ही आ जाता है। उतना पानी एनफ है। अगर लगे आपको पानी कम है तो आप थोड़ा सा पानी उसमें डाल सकते हैं। अब इसमें हम लहसुन और मिर्चा डाल देंगे और नमक डाल देंगे। फिर ऊपर से और साग हम रख देंगे। हम साग थोड़ा ज़्यादा बना रहे हैं क्योंकि हमें जो है सुबह के लिए भी बनाना था। अब हम प्रेशर लगा देंगे। दो तीन सीटी आने तक पक जाएगा आराम से। सर्दियों के मौसम में काफ़ी अच्छा लगता है बना के खाने में मक्के की रोटी और सरसों का साग। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं सरसों का साग बॉयल हो चुका है और पानी थोड़ा सूख गया है। अब इसमें हम अगर पानी की ज़रूरत होगी तो एक आध ढक्कन डाल देंगे और हम इस तरह से मथनी से आप चाहे तो मथ ले, नहीं तो फिर मैसर से मैश कर ले या फिर आप इसे पीस लें। हमने तो कुछ देर ऐसे किया था, बहुत स्मूथ नहीं आ रहा था। बस बेटा मेरा कहा मम्मी मिक्सी में चला दीजिए, तो फिर हमने इसको मिक्सी में पीस लिया। अभी हम सबसे पहले चल रहे हैं छौंक लगाने। इसके लिए हम प्याज और लहसुन, हरी मिर्च, अदरक काट लेंगे और इसके लिए हींग, जीरा और सूखी लाल मिर्च, टमाटर ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, नहीं तो नहीं। मक्के का आटा भी हम रख लिए हैं। अब इसमें हम सरसों का तेल का तड़का लगाएंगे। सरसों के तेल में आप भी सरसों के तेल से ही लगाएं। और इसमें हम हींग, जीरा और सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। कुछ देर हम इसे चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें लहसुन डाल देंगे और अदरक डाल देंगे। अब हम प्याज डाल देंगे एक मिनट के बाद। उनको भी हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। हमें एकदम से नहीं जो है लाल करना है प्याज को। अब इसमें हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर ऑप्शनल है बिल्कुल, आप कुछ चीज़ें अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं इसमें। अब हम धनिया पाउडर डालेंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा, और हम इसमें साग जो है इसको हम ऐसे ही डाल देंगे।
साग डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें हम दो चम्मच मक्के का आटा डाल देंगे ताकि सरसों का जो कड़वापन होता है, थोड़ा सा कसेलापन, वो ना आए। उसको इन्हेंस करने के लिए हम डालेंगे। आप चाहे तो बेसन भी डाल सकते हैं या सत्तू भी डाल सकते हैं उसकी जगह पर। अब इसे हम अच्छे से खूब मथ देंगे। अभी हम इसको मिक्सी में डाल के चला लेंगे एक बार, ताकि बहुत ही अच्छे से स्मूथ हो जाए। आपको जैसा पसंद हो आप वैसा रखिए। अब इसमें थोड़ा नमक और ऐड कर देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च और ऐड कर देंगे, क्योंकि हमें ये थोड़ा कम चटपटा लग रहा था। अब इसे हम मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे। बस साग हमारा बन गया है। ऊपर से हम इसमें बटर ऐड कर देंगे। ये देखिए कितना टेस्टी साग बन के सरसों का तैयार हुआ। अब चलते हैं हम मक्के की रोटी बनाने की प्रोसेस में। सबसे पहले हम गैस पे रख देंगे पानी बॉयल होने के लिए। थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल और नमक इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें हम पानी बॉयल होने के बाद मक्के का आटा डाल देंगे। इस तरीके से आप भी बनाइए, काफ़ी अच्छा बनता है आटा, फटता नहीं है, मुलायम भी होता है। <coughs> सॉरी। आटे को हम अच्छे से इसमें जितना आटा पानी सोख ले उतना हमें डालना है। उसके बाद गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे। अब इसे हम ढक के 10-15 मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम आटे को निकाल लेंगे और निकाल के हम इसे अच्छे से थाली में मैश कर लेंगे। थोड़ा सा हाथ में आप तेल लगा लें। हमें हल्का गर्म रहे तभी मैश करना है। थाली में भी थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल या घी लगा ले, कुछ भी आपको जो समझ में आए ताकि चिपके ना। ऐसे हमें थोड़ा सॉफ्ट आटा का डो लगाना है, बहुत टाइट नहीं रखना। पानी डाल डाल के हम इसे आटा सॉफ्ट लगा लेंगे। एकदम बिल्कुल गेहूँ के आटे की जैसे रोटी बनती है उसी तरीके से बना था, काफ़ी सॉफ्ट हुआ था। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा। आटा हमारा गूँथ के तैयार हो गया है। अब चलते हैं हम इसे गैस पे हम तवा रख दिए हैं। अब चलते हैं हम इसे बेलने के इसके लिए हम गेहूँ का आटा ले लिए। आप चाहे तो मक्के का आटा रख ले बर्तन के लिए, और नहीं तो आप गेहूँ के आटे से ही लगा सकते हैं। हम पहला वाला थोड़ा सा इसका जो पेड़ा आप बनाइए वो बहुत सॉफ्ट बनना चाहिए, नहीं तो किनारे हल्का हल्का देख सकते हैं आप फटा था।
लेकिन उसके बाद हमारे सारे जो है रोटी सब अच्छे बने हुए थे। ये भी अच्छा ही बना है, अच्छे से बेल गया है, देख सकते हैं। अब इसे हम तवे पे डाल देते हैं। आप चाहे तो तवे पे ही फुला लें इस तरह दबा दबा, और नहीं तो आप चाहे तो गैस पे फुला लें। ये पहली रोटी है। बेटा हमारा थोड़ा नाखून लगा दिया था, इसलिए जो है फूली नहीं है। रोटी बना ले, आप चाहे तो घी लगा के खाएं, नहीं तो आप इसमें बटर लगा के खाएं। आराम से देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा रोटी फूल गई है। इसी तरह सारे रोटियों को आप सेक लें। अब चलते हैं प्लेट लगाने। इसमें हम थोड़ा सा सरसों का साग लेंगे, थोड़ी सी मूली रख लेंगे हम इसमें, थोड़ा सा गुड़ रखेंगे हम इसके साथ, और इसमें हम रोटी रख लेंगे। रोटी में हम घी लगा लेंगे। I hope हमारी ये पंजाबी थाली आपको पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई होगी तो एक बार बना के ट्राई ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल madhuri kitchen vlogs को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you all आप गाइज।